मुंगेर में कौन बाहुबली? यहाँ तो एक ही बाहुबली है, Anant Singh, बाकी कोई बाहुबली नहीं। कार्तिक मार्च दो सौ वोट अपना मुखिया में आता, वो क्या है? लल्लू।
नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं हूं प्रियदर्शन। मुंगेर के चुनावी समर में लोकसभा चुनाव कौन जीतेगा, इसे लेकर के आज जदयू प्रत्याशी lalan singh ने बड़ी ताकत दिखाई है। दरअसल जदयू के सांसद lalan singh एक बार फिर से मुंगेर से जदयू के प्रत्याशी हैं और जदयू के प्रत्याशी lalan singh ने आज मुंगेर संसदीय क्षेत्र में अपने चुनावी अभियान की बड़ी शुरुआत बाढ़ विधानसभा क्षेत्र से की है और अपनी पूरी ताकत भी दिखाई है। इतना ही नहीं, इस दौरान lalan singh के साथ कई दिग्गज नेता एक साथ मौजूद रहे, यानी कि lalan singh जिन्हें लेकर के उस वहां के स्थानीय नेताओं और उनके बीच के रिश्तों को लेकर के अलग अलग किस्म की बातें की जा रही थी, उन सब पर अब lalan singh ने एक बड़ा संदेश दिया है। दरअसल lalan singh आज जब बाढ़ पहुंचे तो बाढ़ के प्रसिद्ध उमानाथ मंदिर में वे पूजा करने गए। इस दौरान lalan singh के साथ कई दिग्गज नेता मौजूद रहे, जैसे मोकामा से विधायक नीलम देवी, जदयू के एम एल सी नीरज कुमार, बाढ़ से विधायक ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू, भाजपा नेता मनोज कुमार सहित कई अन्य नेता एक साथ lalan singh के साथ उनके चारों तरफ दिखे। सबने एक साथ lalan singh के साथ अपनी एकजुटता दिखाई। और इतना ही नहीं, Anant Singh के हनुमान कहे जाने वाले एक खास व्यक्ति ने भी इस दौरान बड़ी बातें कही है। जी हाँ, दरअसल हम बात कर रहे हैं Anant Singh के हनुमान कहे जाने वाले भगत मुखिया की। दरअसल जब आज lalan singh का काफिला बाढ़ पहुंचा और चुनाव प्रचार की उन्होंने शुरुआत की, तो इस दौरान भगत मुखिया lalan singh के स्वागत में खड़े रहे और अपने आप को Anant Singh का हनुमान बताते हुए उन्होंने यहां तक कहा कि इस इलाके में एकमात्र कोई अगर बाहुबली है तो वह है Anant Singh, और Anant Singh इस चुनाव में lalan singh के साथ हैं। तो ऐसे में lalan singh की जो चुनावी जीत होगी, उस जीत को लेकर के दावा करते हुए अनंत के हनुमान भगत मुखिया ने कहा है कि यह जीत चार लाख से ज्यादा बड़ी की होगी। इतना ही नहीं, उन्होंने जो प्रतिद्वंदी उम्मीदवार है उन्हें लेकर के भी कई बड़ी बातें की है। और इसके अतिरिक्त वहां मौजूद जो बड़ी संख्या में lalan singh के अन्य समर्थक थे, उन समर्थकों ने भी पूरे जोश खरोश के साथ अनंत lalan singh का स्वागत किया और साथ ही साथ lalan singh के चुनावी जीत को लेकर के कई बड़े वादे किए। साथ ही साथ इस आज जो जो अभी आप तस्वीरें देख रहे होंगे, इस तस्वीरों में आप देख रहे होंगे कि कैसे lalan singh के साथ एक साथ उनके साथ नीलम देवी, नीरज कुमार, ज्ञानेंद्र ज्ञानू, मनोज कुमार सहित तो इस इलाके के तमाम बड़े दिग्गज एन डी ए गठबंधन से आने वाले नेता हैं वो तमाम नेता उनके साथ हैं और उनके साथ चुनाव प्रचार में जुटे हुए हैं। Lalan Singh के मुकाबले राष्ट्रीय जनता दल ने एक कुख्यात ashok mehto की पत्नी कुमारी अनीता को उम्मीदवार बनाया है और उनकी उम्मीदवारी के बाद इस इलाके में जो वोटों का समीकरण है उस वोटों के समीकरण में कुर्मी जाति से आने वाले ashok mehto को लेकर के कहा जा रहा है कि वह वोटों में बड़ी सेंधमारी कर सकते हैं। लेकिन इसे लेकर के भी यहाँ मौजूद भगत मुखिया सहित जो अन्य लोग रहे उनका कहना है कि जो धानुक समाज है, कुर्मी समुदाय है, वह समाज पूरी तरीके से नीतीश कुमार के साथ खड़ा है और साथ ही साथ इस इलाके में Anant Singh की जो है उन्होंने पूरी एकजुटता के साथ lalan singh की जीत सुनिश्चित करने के लिए प्रयासरत हैं। तो ऐसे में lalan singh की जीत को लेकर के किसी को किसी प्रकार का संदेह नहीं होना चाहिए। दरअसल जो अगर हम lalan singh की बात करें तो lalan singh वर्ष दो हज़ार नौ से लगातार मुंगेर संसदीय क्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं, दो बार सांसद रह चुके हैं और फिर से लगातार इस बार वहां से लोकसभा चुनाव में सांसद बनने को लेकर के lalan singh वहां अपनी पूरी ताकत दिखा रहे हैं। इस ताकत का ही एक नज़ारा आज बाढ़ में देखने को मिला है, जहां आप इन तस्वीरों में देख रहे हैं कि कैसे उनके साथ तमाम दिग्गज लोग खड़े हैं। तो इस दौरान उनके समर्थन में उमड़ी भीड़ क्या कह रही है, आप सुनिए स्थानीय लोगों की।
lalan singh का आज जनसंपर्क कार्यक्रम शुरू हो रहा है सर, क्या पहले बताइए क्या इंतजाम है आपकी तरफ?
मेरे तरफ से इंतजाम दहाड़ से लेके पूरा उगमानाथ तक इंतजाम है, डकबंगला सब जगह।
अरे कह रहे हैं कि आर जे डी से ashok mehto खड़े हुए चुनाव में, आप ही महतो जाती धार्मिक पर दबाव ले रहे हैं कि मेरा अपना वोट है, वो कह रहे हैं मेरा अपना वोट है, क्या लगता है?
नहीं, कोई धानुक नहीं, कोई ashok mehto नहीं। धानुक lalan singh के साथ है, नीतीश कुमार के साथ।
बाहुबलियों का अखाड़ा कहा जा रहा है कि मुंगेर लोकसभा बाहुबलियों का अखाड़ा होगा, क्या लगता है कौन बाहुबली है?
मुंगेर में कौन बाहुबली? यहाँ तो एक ही बाहुबली है, Anant Singh, बाकी कोई बाहुबली नहीं।
नहीं, लल्लू मुखिया भी हैं, ashok mehto हैं, कार्तिक मास्टर हैं,
कार्तिक मार्च दो सौ वोट अपना मुखिया में नहीं आता, वो क्या है? और लल्लू मुखिया, इनको बाहुबली क्या है? इनका नियर नियर कितना मारल फिरल चलता है,
तो क्या लग रहा है जीत होगी?
एकदम पक्की हंड्रेड के हंड्रेड।
ashok mehto लगातार कह रहे हैं अति पिछड़ा और अगला पिछड़ा का लड़ाई लड़वा रहे हैं, तो आपको क्या लगता है?
पिछड़ा कहा है, अति पिछड़ा कहा रहेगा उसके साथ। अति पिछड़ा के नेता है नीतीश कुमार, सब नीतीश कुमार के साथ है। हम लोग सब नीतीश कुमार के साथ हैं।
नीतीश कुमार जिंदाबाद, भगत मुखिया जिंदाबाद, लालन बाबू जिंदाबाद।
भगत मुखिया जिंदाबाद, भगत मुखिया जिंदाबाद, छोटे सरकार जिंदाबाद।